बॉलीवूड का एक ऐसा कॉमेडियन जिसकी कॉमिक टाइमिंग और शांदार अधाकारी ने दर्शकों को हसा हसा कर लोट पोट कर दिया वो जब गुंडा बनकर सामने आया तो सेल्शेस्ट खलनायक का अवार्ड ले गया और जब गंबीर किर्दार में परदे पर आया तो उसने दर्शकों को रुला डाला एकलोता कॉमेडियन जिसके फिल्म में होने से बड़े बड़े लीड हीरो तक इतना घबरा जाते थे कि उसके सीन्स पर कैंची तक चलवा देते थे ताकि उनकी आहमियत कम नहों जाए लोग बोलते हैं मैं बदला बदला सा लगता हूँ आपका क्या ख्याल है मंत्री जी लेकिन क्या आप जानते हैं कि वास्तों में यह कलाकार फिल्मों में आने की वजाए एक सरकारी कमपनी में दरजी बनने जा रहा था क्या आप सोच सकते हैं कि इसका लाकार ने की है खुद से लंबी लड़की शेशादी और बहुत सुखी है इनका परिवारिक जीवन और क्या आप यकीन खरेंगे कि इसका लाकार की महत्वकांचा ने इसे इसकदर बरवादी के कगार पर पहुचा दिया था कि उन्हें जेल तक जाना पड़ गया था तो क्या है इस कॉमेडियन का वास्तविक नाम और कौन साथ था वो गलत फैसला जिसने इसका करियर बरवाद करने के साथ साथ पहुचा दिया था इन्हें सलागों के पीछे और कहाँ और किस हाल में है आज यह कलाकार जानेंगे और भी बहुत कुछ बस आप बने रही हैं हमारे साथ दोस्तों नमस्कार आप देख रहे हैं ड्रामा सिरीज भारत और मैं हूँ आपका दोस्त और होस्ट धीरज अब तक तो आप अंदाजा लगा ही चुके होंगे कि आज के इस कारक्रम में हम जिक्र करने जा रहे हैं मशूर कॉमेडियन राजपाल यादो के बारे में राजपाल नौरंग यादो जी हाँ यही उनका पूरा नाम है उनकी कहानी पहले ही बहुत दिलचस्ट और उतार चराव से भड़ी हुई है लेकिन इसे और विस्तार से जानने के लिए हमें उनके नीजी और पेशेवर जीवन के और भी गहरे पलूम पर थ्यान देना होगा 16 मार्श 1971 को यूपी के शाजाहांपूर में पैदा हुआ एक लड़का जो हाई स्कूल से पास कर दरजी बनने की ट्रेनिंग कर रहा था वह बॉलिवूड में कॉमेडियन राजपाल यादो के नाम से कैसे मशूर हो गया आपके मन में भी यही सवाल आता होगा उनका जन्म एक साथारन किसान परिवार में हुआ था उनके पिता का नाम नौरंग यादो था और मा गुदावरी देवी खरेलू महीला थी उनका पालन पोशन एक रामीन परिवियश में हुआ था दरसल राजपाल यादो का मन बचपन से ही पढ़ाई में नहीं लगता था हाँ गाओं के बाहर कहीं दूर रामलिला या नौटंकी हो रही हो तो वहाँ जरूर पहुँच जाते उनके लिए बच्पन में सिक्षा के मामले में बहुत उत्सा नहीं था लेकिन कला के प्रती उनके जुकाओं ने उन्हें एक अलग राश्ते पर चलने के लिए प्रेरित किया कई बार जीवन में छोटी छोटी चीजें हमें अकसर बड़े आउसरों की तरफ तकेलती हैं और राजपाले अदो के साथ भी ऐसा ही हुआ जब उन्होंने रामलिला और नौटंकी में हिस्सा लेना शुरू किया तो या किसी बड़े सपने की शुरूआत थी उनकी कोशिसें और संगर्स उन्हें आगे बढ़ने के लिए प्रेरिस करती रही चाहेवा उनके 5.2 इंच के कद की वज़े से आर्मी में भरती ना हो पाना हो या पीएसी की भरती से छट जाना हर विफलता के बाद उन्होंने नए मौके ढूंडे यही हिम्मत और समर्पन आगे चलकर उनकी सबसे बड़ी ताकत बनी ओर्डिनेंस फैक्टरी में दरजी की नौकरी मिल गई और कुछ दिन प्रशिक्षन भी लिया लेकिन काम में मन नहीं लगा और छोड़कर लखनों चले गए भारतेंदू नाट्य अकादमी ज्वाइन करने वर्स 1992 में अकादमी में दाखिला लेने के बाद राजपाली अदो का जीवन एक नई दिशा में बढ़ा दो साल के प्रशिक्षन के बाद उन्होंने वर्स 1994 में दिल्ली के National School of Drama यानी NSD की परिक्षा पास कर ली और वहाँ दाखिला मिल गया NSD में उन्होंने अपने हुनर को और निखाला इस दोरान उन्होंने वहाँ कई शांदार नाटक किये और वहाँ के महौल से बहुत कुछ सीखा उस दोर में NSD की गिंती भारत के सबसे प्रतिष्ठित थेटर संस्थानों में होती थी और यहां से निकले कलाकार बॉलिवुड और थेटर में अपनी अलग पहचान बनाते थे NSD में उनके सीनियर थे नवाजुदिन शिद्धिकी जो राजपाल की खूब रैगिंग किया करते थे 1997 में NSD से एक्टिंग के महारती बनकर निकले तो साल भर में ही दूरदसन से बुलावा आ गया 1999 में I.A.T.V. सीरियल मुंगेरी के भाई नौरंगी लाल में उनके कॉमिक किरदार ने उन्हें जनता के बीच खासी लोग प्रियता दिलाई दिल्चस्प सन्योग यह रहा कि दूरदसन पर ही मुंगेरी लाल के हसीन सपने में मुख्य भूमिका में रगवीर यादो थे भाई समझने लगे थे राजपाल यादो का बॉलीवूड में सफर धीरे धीरे शुरू हुआ शुरुवाती दिनों में उन्हें छोटे छोटे किरदार मिले जिनमें कई बार उनकी भूमिकाएं नोटिस भी नहीं की गई वर्स 1999 में उन्हें तीन फिल्मों में छोटे मुटे रोल मिले ये फिल्में थी मस्ट दिल क्या करे और शूल किसी में वो चपरासी बने तो किसी में कुली और किसी फिल्म में चौकिदाल इन किरदारों में उन्हें किसी ने खास नोटिस नहीं किया लेकिन बॉलीवुड में शुरुआत पाकर वो फुले नहीं समा रहे थे उनका पहला बड़ा ब्रेक तबाया जब उन्होंने राम गुपाल वर्मा की फिल्म जेंगल में विलेन शुषान सिंग के गुर्गे सिप्पा का रोल निभाया वर्स 2000 में आई इस फिल्म में राजपाल का किरदार वैसे तो मुख्य विलेन का नहीं था लेकिन इसमें भी उन्होंने अपनी अलग पहशान बनाई और बेस्ट विलेन का स्क्रीन अवार्ड जीता उनकी कॉमिक टाइमिंग के साथ साथ गम भीड़ता और गैराई से बड़ा अभिने उन्हें बाकी खलनायकों से अलग करता था फिल्मों के इतियास में ऐसा पहली बार हुआ कि मुख्य विलेन की बजाए उसके गुरगे को अवार्ड मिला इसके बाद राजबाल यादो एक रेट फिल्मों के एक्टर बन गए उन्होंने वर्ष 2001 में आई फिल्में प्यार तुने क्या किया और चांदी बार में अपनी अदाकारी के चल्वे दिखाए अगले वर्ष यानी 2002 में उन्हें एक दरजन फिल्में मिली जिनमें हम किसी से कम नहीं चोर मचाय शोर और रोड अधी प्रमुक्ती वर्ष 2003 में आई फिल्में डर्ना मना है मैं मादरी दिख्षित बनना चाहती हूँ और हंगामा में उनके अभिने की खासी प्रशन सा हुई और कई पुरसकार्स हमारहों में उन्हें नॉमिनेशन भी मिले वर्ष 2004 में रिलीज सुपर हिट फिल्म मुझसे शादी करोगी में उन्हें ने सल्मान खान के जोतिस चलाकार राजपुरहित पॉल की ऐसी शांदार एक्टिंग की कि दर्शक बर्शों बाद तक उन्हें याद करते हैं 2005 की फिल्म गरम मसाला, 2006 की फिल्में फिर हेरा फेरी, माला माल वीकली और भागम भाग में उनके अविने ने लोगों का दिल जीत लिया अगरोल चाहिए, तो तुम्हें उस लड़की को हिरोन बनाना पड़ेगा, जो तुम्हारे गुरूप में काम करती थी, क्या नाम है उसका? नाम वो उसका नाम से क्या करता तुछे? हाँ, साले, शादी करी उसका करोड़ पती 25 दिन में राजपाल की खास बात यह थी, इवा किसी भी किरदार में ढल सकते थे चाहे वो कॉमेडियन का हो, या फिर कोई गंभीर रोल उन्होंने हर किरदार में अपनी अलग छाप छोड़ी राजपाल कॉमेडी फिल्मों के सफल निर्मातर नर्देशक प्रेदर्शन के तो फेबरिट कलाकारों में सामिल हो गये थे और उनकी लगबग हर फिल्म में इनका एक रोल अवस्य रहता था वर्स 2007 में आई फिल्म भूल भूलेया का छोटा पंडित का किरदार हो या उसी साल आई ढोल में मारतन मारू दमदेरे की भूमी का उन्हें याद कर लोग हांसे बिना नहीं रहते वर्स 2008 में आई गौड तुसी ग्रेट हो के रंगीला लोटरी वाले हो या फिर उसी साल आई फिल्म भूतनात के एंटनी उन्हें हर रोल में काम्यावी मिली 2010 की फिल्म खटा मीठा का रंगीला हो या 2011 की फिल्म बिन बुलाए बराती का मुरारी उनके हर किरदार में उनके अभिने की छाप अवस्य दिखती थी अगर रोड के बीचों भीच रोडी और बजरी नहीं डालोगे इन किरदारों में उन्होंने अपनी कॉमिक टाइमिंग और अदाकारी से लोगों को खुब हसाया उनके हर संबाद अदायकी में हाथ से की एक गहरी समझ होती थी जो उन्हें बाकी कॉमेडियन्स से अलग बनाती थी यही वज़य थी कि बॉलिवुड के बड़े बड़े निर्देशक और निर्माता अपनी फिल्मों में उन्हें लेना पसंद करते थे उन्होंने कुल 200 से भी अधिक फिल्मों में तरह तरह के किरदार निभाए राजपाल यादो का केरियर अपने शिखर पर था और उसी समय उन्होंने एक ऐसा निर्दने ले लिया जिसने उनके जीवन को पूरी तरह बदल दिया 2010 के आसपास उन्होंने अपने फिल्म निर्मान की कमपनी नौरंग गोदावरी लिमिटेट की स्थापना की वह एक बड़े बजट की फिल्म बनाना चाहते थे और इसमें उन्होंने अपनी सारी जमा पूंजी लगा दी हलाकि फिल्म निर्मान का अनुभव ना होने की कारण फिल्म का बजट बेताहाशा बढ़ गया और उन्हें अतिरिक पुंजी की आउशक्ता पड़ी इसी बीच उन्होंने दिल्ली के एक व्यावसाई माधो गुपाल अगरवाल से 5 करोड उपे उधार लिये लाजपाल ने वादा किया था कि वह आठ करोड रूपय वापस करेंगे उनकी फिल्म अता पता लापता रिलीज हुई वर्स 2012 में हलाकि फिल्म की कहानी से लेकर एक्टर और उनके डायलोग्स सभी कुछ बेहत परफेक्ट थे लेकिन फिल्म नहीं चल पाई और इसके फ्लॉप हो जाने के कारण उनका सारा पैसा डूब गया उधर माधोगोपाल अगरवाल ने उनके खिलाफ धुखादरी का मुकदमा दर्ज कर दिया कोर्ट ने वर्स 2018 में राजपाल यादो को तीन महीने के लिए जेल भेज़ दिया यह समय उनके जीवन का सबसे कठिन दौर था जेल से बाहर आने के बाद भी उन पर करच का बोश था और कोर्ट ने उनने 14 करोर रूपय चुकाने का आदेश दिया जेल से बाहर आने के बाद राजपाल यादों ने फिर से बॉलिवूड में अपनी जगह बनाने की कोशिस की उनोंने चोटे और बड़े दोनों फिल्मों में काम करना शुरू किया लेकिन पहले जैसा जादू दोराने में उन्हें कठिनाई हो रही थी हलाकि उनके फैंस आज भी उनकी फिल्मों का बेसबरी से इंतजार करते हैं राजपाल ने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर भी अपनी पहचान बनाने की कोशिस की और OTT प्लेटफॉर्म पर भी कुछ प्रजेक्स किये 2020 की फिल्म कुली नंबर वन के पिंटो और 2021 की फिल्म हंगामा टू के पोपट जमाल वराजा धतिंगर धिंगडा जैसे किरदारों ने राजपाल की वापसी को सशक्त पहचान दी राजपाल यादों ने बॉलीवूट को और भी कई यादगार किरदार दिये हैं जिनमें 2021 की बूट पॉलिश के गूगल बाबा और टीवी सीरीज पॉपकॉर्ण के सुल्तान कुरैशी वा तौफिक कुरैशी अर्थे तक दर्शकों के दिलों पर राज करते रहेंगे वो एक ऐसे अभिनेता हैं जो अपनी बेहतरीन कॉमेडी के लिए जाने जाते हैं लेकिन उनके अंदर एक गंभीर अभिनेता भी छिपा हुआ है उन्होंने अपने केरियर के दौरान हर तरह की भूमिकाये निभाई हैं और आज भी उनके फैन्स उन्हें स्क्रीन पर देखना चाहते हैं लाजपाल यादो का नीजी जीवन भी उनके पेशेवर जीवन जितना ही उतार चड़ाओ से भरा हुआ है उन्होंने दो शादिया की हैं पहली पतनी करुना से उन्हें एक बेटी जोती है जिसकी शादी 2017 में लाजपाल ने एक बैंक कैशियर से कराई है दरसल जोती के जन्म के वक्त ही उनकी मा करुना की मौत हो गई थी वहीं दूसरी पतनी राधा से उन्हें दो बेटिया हैं वर्स 2002 में राजपाल फिल्म दा हीरो लव स्टोरी औफ स्पाई की शूटिंग के लिए कनाडा गये थे वहीं एक कॉमन फ्रेंड ने उनकी मुलाकात राधा से करवाई दोनों कनाडा के शहर कैलगरी में ओफिस शॉप पर मिले थे इस मीटिंग में कपल ने अपनी प्रोफेशनल और परसनल लाइफ की बातें एक दूसरे से शेयर की थी वहाँ साथ में दस दिन गुजारे और दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया दस दिन पूरे होने के बाद राजपाल वापस इंडिया आ गये लेकिन वापस आने के बाद भी अदोस्ती तूटी नहीं दोनों फोन पर एक दूसरे से जुड़े रहे तकरीबन दस महिने तक फोन कनेक्ट रहने के बाद राधा ने इंडिया में शिफ्ट होने का फैसला कर लिया इंडिया शिफ्ट होने के बाद ही 10 जून 2003 को दोनों ने शादी कर ली राजपाल की पतनी राधा उनसे करीब 9 साल चोटी है इस बाद की जानकारी खुद राजपाल ने एक इंटरव्यू में दी थी उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया था लोगों को लगता है वह मुझसे बेहद लंबी हैं लेकिन असलियत यह है कि वह सिर्फ एक इंच लंबी यानि 5 फिट 3 इंच की हैं और 9 साल चोटी हैं राजपाल और राधा की दो बेटिया हैं वह हमेशा अपने परिवार को प्रात्मिक्ता देते हैं मुश्किल समय में भी उनके परिवार ने उनका पूरा साथ दिया राजपाल ने कई बार इंटरिव्यू में कहा है कि उनकी पत्नी और बेटियां उनके लिए सबसे बड़ी प्रेरना है दाजपाल यादों की कहानी शंगर्स, मेहनत और दिर्ध संकल्ब की कहानी है एक छोटे से गाउं से निकल कर उन्होंने बॉलिवुड में जो मुकाम हासल किया वह किसी सपने से कम नहीं है हलाकि एक गल्ती ने उनके करियर को बरबाद कर दिया लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी उनका मानना है कि जिन्दगी में गिर कर उटना ही असली जीत है और इसी सोच के साथ वह आज भी अपने सपनों का पिछा कर रहे हैं राजपाल की आने वाले फिल्मों में दर्शकों को उनसे कई उमीदे हैं वह अपनी पुरानी गल्तियों से सीखते हुए अब अपने करियर को नई दिशा में ले जाना चाहते हैं उनका कहना है कि वह फिल्मों में सिर्फ एक कॉमेडियन की भूमिका नहीं निभाना चाहते, वह विविद किरदारों में अपने हुनर दिखाना चाहते हैं। राजपाल यादो की यह कहानी केवल एक अभिनेता की नहीं बलकि एक इनसान की कहानी है जिसने जीवन में बहुत कुछ साहा लेकिन कभी हार नहीं मानी। वह आज भी अपने शंगर्स और हिम्मत से लोगों के लिए प्रेरना बने हुए हैं। तो दोस्तों आपको कॉमेडी किंग राजपाल यादो की जिन्दगी वरवना या वीडियो कैसा लगा हमें आवश्य बताएं। अगर आपके पास राजपाल यादो साब से जुड़ी कोई और भी जानकारी हो तो भवी कमेंट बॉक्स में साजा करें। अब दीजी अपने